सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। सो, दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा, अगर आप लोग पहला बार यात्रा कर रहे हो, अगर आप लोग पहला बार जा रहे हो किसी दूसरे देश में काम करने के लिए या घूमने के लिए, इंटरनेशनल ट्रिप कर रहे हो, आप लोग एक से एक देश से किसी दूसरे देश जा रहे हो, फर्स्ट बार आप लोग एयरपोर्ट पे गए हो, तो आप लोग के साथ क्या-क्या चीज़ होता है एयरपोर्ट पे, कैसे वहाँ पे बोर्डिंग पास मिलता है, कितना केजी सामान ले, ले जाने का परमिशन होता है, क्या-क्या चीज़ सामान चेक इन किया जाता है, कैसे कस्टम चेक होता है, कैसे इमिग्रेशन चेक होता है, कैसे आप लोग Flight में बैठाया जाता है, कैसे आप लोग Flight से आप लोग निकलोगे, तो कैसे आप लोग सामान अपना कवर करोगे, रिकवर करोगे, ये सब चीज़ आप लोग इस वीडियो में बताऊंगा। पूरी तरीके से एक डिटेल्स वीडियो बना रहा हूँ, तो आप लोग इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो से आप लोग पूरे तरीके से आप लोग सर्टिफाइड हो जाओगे कि हाँ, किसी दूसरे देश में ट्रेवल करने में क्या क्या चीज़ का प्रॉब्लम होता है, क्या क्या चीज़ का सावधानियाँ रखना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग को एयरपोर्ट आना है, ठीक है। एयरपोर्ट आओगे तभी ना आप लोग किसी दूसरे देश जाओगे। तो एयरपोर्ट कुछ इस तरह से रहता है, सारे एयरपोर्ट पे लाइन से काउंटर बनाया जाता है, मतलब गेट नंबर आता है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर करके ऐसे गेट नंबर आता है। और आपका जो टिकट है, जिस कम जिस एयरलाइंस का आपका टिकट है, टिकट पे ही एक मेंशन आता है गेट नंबर, ठीक है। टिकट पे ही एक लिखा रहेगा गेट नंबर, उसी गेट के पास आपको जाना है। उस गेट पे जैसे आप लोग जाओगे, आप लोग से बस वहाँ पे एक आपका आइडेंटिटी, आपका पासपोर्ट लिया देखा जाएगा और साथ ही साथ में टिकट देखा जाएगा, आपका टिकट है कि नहीं है। टिकट और आपका आइडेंटिटी है वो दिखाइए और अपना एंट्री कर दीजिए, गेट से अंदर आ जाइए, आपको उसके बाद कुछ नहीं पूछा जाएगा। और बड़ा बात कि गेट कैसे दिख रहा है, देखिए लाइन से गेट दिख रहा है छोटा छोटा, देखिए ऐसा गेट आप लोग को दिखेगा, ठीक है। देखिए भाई लोग देखिए एंट्री कर रहे हैं, देखिए ऐसा गेट आप लोग को दिखेगा। यहाँ पे सी I S F के जवान आते हैं इंडिया के अंदर में, और किसी दूसरे देश में जाओगे तो किसी दूसरे देश के जवान आते हैं, और बस आपका चेक इन करेंगे और आपको एंट्री करा देंगे, आपको अंदर में परमिशन मिल जाएगा जाने के लिए। आप अंदर में आ जाओगे, उसके बाद आपका जो टिकट है, टिकट से आप ट्रेवल नहीं कर सकते, टिकट से आप डायरेक्ट जगह Flight में नहीं बढ़ सकते हो। उसके पहले भी बहुत कुछ होता है, मतलब बोर्डिंग पास लिया लेना पड़ता है उसके पहले। तो बोर्डिंग पास के लिए जिस कंपनी का आपका Flight है, जिस कंपनी का आपका Flight है, एयर एशिया हो गया, एयर इंडिया हो गया, मलिंडो एयरलाइंस है, जो भी कंपनी का Flight है, उस कंपनी का काउंटर बनाया रहता है, वहाँ से आपको बोर्डिंग पास मिलेगा। बोर्डिंग पास मतलब आपको एक पास मिल जाएगा कि हाँ आप Flight में आप ट्रेवल करके अंदर जा सकते हो। वहाँ पे क्या होगा, बोर्डिंग पास लेने के टाइम में ही आपका जो भी सामान है, जो भी अपना लगेज लेकर आए वहाँ पे चेक किया जाएगा कितना केजी का आपका लगेज है, कितना केजी का हैंड बैग है। हैंड बैग का बात करें तो सात केजी का परमिशन मिलता है हर एयरलाइंस में, सात केजी अपना ट्रेवल के साथ में अपना प्रिपेयर करके लेकर जा सकते हो। रहा बात लगेज के लिए, तो लगेज आपका टिकट पे कराना पड़ता है एक्स्ट्रा तीस के जी, बीस के जी, पच्चीस के तीस के जी, तो उतना आपको कराना पड़ेगा। उसके बाद बोर्डिंग पास के बाद आपका इमिग्रेशन होगा। इमिग्रेशन हर देश का अलग अलग काउंटर आता है, तो आपको जिस देश में जाना तो ऐसे इमिग्रेशन का काउंटर आता है, वहाँ पे जाकर अपना इमिग्रेशन करा सकते हो। इमिग्रेशन कराने के बाद आपको एंट्री मिल जाएगा परमिशन मिल जाएगा Flight के पास जाने के लिए। तो वहाँ पे भी सीटिंग एरिया रहता है, मतलब जब तक Flight प्रिपेयर नहीं होगा, जब तक Flight रेडी नहीं होगा, आपको एक घंटा डेढ़ घंटा टाइम पहले ही आपको एंट्री करा कर वहाँ पर बैठने के लिए बोल दिया जाएगा। आपका बोर्डिंग पास मिल जाएगा, आपका इमिग्रेशन कंप्लीट हो गया, ये दोनों चीज़ कंप्लीट होने के बाद एक सीटिंग एरिया दे दिया जाएगा बैठने के लिए Flight के पास में, ठीक है। Flight के पास में आप लोग जहाँ पे जाकर बैठने के लिए दे दिया जाएगा, वहाँ पे बहुत सारा शॉप रहता है, दुकान आता है जिसको ड्यूटी फ्री या ड्यूटी फ्री एरिया बोलते हैं। वहाँ से आप लोग ले सकते हो, कोई भी सामान परचेज कर सकते हो, वहाँ से सामान आप लोग खरीद सकते हो, कुछ भी खा पी सकते हो वो अपना। उसके बाद देखिए आप लोग को ऐसा शॉप दिखेगा, बहुत सारे यहाँ पे शॉप दिखेगा, दुकान दिखेगा, आप लोग कुछ भी सामान खरीद सकते हो यहाँ पे आप लोग, ठीक है। उसके बाद आप लोग को बोर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा, मतलब बोर्डिंग किस क्या स्टार्ट होगा, आपको Flight में बैठाने के लिए वहाँ से रेडी कर दिया जाएगा, आपको वहाँ से Flight में बैठने के लिए बोल दिया जाएगा। बोर्डिंग पास में ही आपका टिकट पे ही लिखा रहेगा, बोर्डिंग पास एक मिल जाएगा स्लिप टाइप का, उसमें आपका जो भी रहेगा सीट नंबर, आपका सीट नंबर वहाँ पे मिल जाएगा बोर्डिंग पास में। सीट नंबर मिलने के बाद अगर बस बोर्डिंग पास देखा जाएगा, आपको Flight में बैठने के लिए बोल दिया जाएगा, Flight में आपको जाकर बैठोगे। तो ये कुछ ही तरह से बोर्डिंग पास के बाद ये लोग भाई लोग Flight में भी बैठ रहे हैं जाकर, ठीक है। देखिए कैसे Flight में बैठेंगे लोग, वो चीज़ मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। कुछ ही तरह देखिए यहाँ पे हो गया, चेक इन हो जाएगा। चेक इन देखिए ऐसे ये लोग चेक इन करेंगे कि हाँ आपका बोर्डिंग पास सही है कि नहीं है, ये लोग देखे, देखेगा लोग। उसके बाद आपको बोला जाएगा कि आप लोग जाइए अब अंदर में। अंदर में बैठने के लिए देखिए एक होता है स्टेयर्स, किसी किसी Flight में सीढ़ी से भी ले जाकर बैठाया जाता है, किसी किसी Flight में ऐसे ही रहता है, अंदर अंदर ही आप लोग जाकर Flight के अंदर ही जाकर आप लोग आराम से बैठ सकते हो। तो कुछ इस तरह से देखिए कुछ इस तरह से रास्ता रहता है और इसी रास्ते से अपना जाइए Flight के अंदर में और जाकर बैठ जाइए, ठीक है। सो Flight का कुछ इस तरह से रास्ता था। Flight में देखिए बैठने के बाद कुछ इस तरह से अंदर से Flight रहेगा, वहाँ पे केबिन क्रू रहते हैं लोग, लोग आपको समझा देंगे लोग, अगर आप लोग को पहले बार पता नहीं है तो, तो आपका सीट नंबर क्या है, वहाँ पे ए बी सी करके सीट नंबर दिया जाता है, आप लोग उस सीट में जाकर देखिए Flight के अंदर कुछ इस तरह से नज़ारा आप लोग को दिखेगा, इस तरह से सीट रहेगा, एक तरह से बस टाइप का दिखेगा। वहाँ से आप लोग बैठ जाइए। बैठने के बाद आप लोग जब आओगे आप लोग तो सामान कैसे करोगे, आपका जो भी पार्सल आप लोग सामान किए हो, लगेज किए हो, तो उस सामान के लिए जैसे आप लोग Flight से निकलोगे तो आपका जो फी फी आपका इमिग्रेशन होगा, वहाँ पे किसी दूसरे से जाओगे, कस्टम चेक होगा, ये सब कंप्लीट होने के बाद आपका सामान लगेज एरिया में आप लोग आओगे तो अपना अपना सामान ले सकते हो, ठीक है। अपना तो कुछ इस तरह से ही होता है पहला बार यात्रा। हवाई यात्रा करने में आप लोगों को पहला बार टेंशन कोई ले, नहीं लेना है। पहला बार अगर आप लोग जा रहे हैं किसी दूसरे देश तो आप लोगों को घबराना नहीं है। एयरपोर्ट पे हर जगह पे इंक्वायरी के लिए रहता है लोग काउंटर बनाकर, वहाँ पे आप लोग कुछ भी पूछ सकते हो, जो कुछ भी आप लोग को पता नहीं है काउंटर कहाँ पे है, इमिग्रेशन कहाँ पे होगा, कस्टम के चेक कहाँ पे होगा, आपका बोर्डिंग पास कैसे मिलेगा, सब कुछ वो लोग बता देंगे, आप लोग आसानी से जा सकते हो, ठीक है। आपके पास आपका टिकट रहेगा, टिकट पे गेट नंबर लिखे रहेगा, गेट नंबर से जैसे एंट्री करोगे आप लोग जो भी कंपनी का Flight है उस Flight के जहाँ पे बोर्डिंग पास मिल रहा है वहाँ पे आप लोग जाइए। वहाँ पे जाने के बाद जितना वहाँ पे लोग रहेंगे, जो भी लोग रहेंगे वो उसी Flight में बैठेंगे जिस Flight में आप बैठोगे आप लोग, ठीक है।
आपको अपने साथ बस दो तीन गलतियाँ नहीं करना। एयरपोर्ट पे कभी भी नशीला चीज़ आप लोग को लेकर नहीं जाना है। नशीला चीज़ लेकर आप जाओगे भारी मात्रा में तो आप लोग फंस सकते हो, जब वहाँ पे कस्टम चेक होगा, सिक्योरिटी चेक होगा, तो ये सब चीज़ आप लोग लेकर नहीं जाना। रहा बात कि बहुत सारे लोग वीडियो में कमेंट करते हैं लगेज कितना लेकर जा सकते हैं, तो लगेज के अंदर डिपेंड करता है एयरलाइंस के ऊपर में, कौन से एयरलाइंस में आप लोग टिकट है, कौन से एयरलाइंस में आपका टिकट नहीं है। सात के जी हैंडबैग दिया जाता है, उसके बाद पच्चीस के जी, तीस के जी, चालीस के जी, पचास के जी आपके टिकट के ऊपर, आपके कंपनी के ऊपर, एयरलाइंस के कंपनी के ऊपर है, आप लोग अपना ले, लेकर जा सकते हो। रहा बात कि वहाँ पे जैसे दूसरे देश में जाओगे, जैसे मलेशिया में ही आप लोग आओगे ट्रेवल करके, तो मलेशिया में आप लोग आओगे तो इंडिया से आओगे तो ये सब चीज़ होगा। मलेशिया एयरपोर्ट पे आओगे आप लोग उतरोगे तो मलेशिया एयरपोर्ट पे उतरने के बाद आपको सबसे पहले अपना सामान लेकर ले लेना है, सामान अपना रिसीव करना है, जो लगेज आप लोग की लगेज रिसीव करने के बाद आपको आ जाना है इमिग्रेशन में। इमिग्रेशन में आओगे आप लोग तो आपका चेक होगा, आपका पासपोर्ट देखा जाएगा, आपका वीज़ा देखा जाएगा। वीज़ा और पासपोर्ट देखने के बाद एक स्टम्प लग जाएगा, हाँ मलेशिया में आप लोग एंट्री कर गए। उसके बाद आपका कस्टम वस्टम होगा, मतलब सामान वामान क्या होगा, क्या लियो क्या नहीं लियो, ये सब चेक किया जाएगा। उसके बाद आपको एयरपोर्ट से बाहर निकल जाएगा, आप लोग अपने देश आ सकते हो, जिस देश में आप लोग ट्रेवल करो, जिस देश में आप लोग ट्रेवल करना है, जिस देश में आपको ट्रेवल करके आ सकते हो। तो बस अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आप समय चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही देश विदेश की जानकारी अपने चैनल पर लाता रहता हूँ, ताकि आप लोग को उसे कुछ हेल्प मिले, उसे कुछ आप लोग को जानकारी मिले। तो मिलते हैं किसी और नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।